हाँ तो भाई असलाम अलेकुम फाइनली वो यार बैक फिने नदर अपिसोर्ड यार आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाले होगे किस तरह आए वे एक छोटे से फैल्टर की मदद से नहीं कलर क्वालिटी जो पिक्चर की कलर क्वालिटी होती है उसे बहुत हर तक इं स्कूर्ट होजेगी वाई की तो विदाउट बेसिकली टाइम आप जल्दी से चलते हैं फोटोशाप की तरह यहां पर हम आ चुके हैं अपनी फोटोशाप की स्क्रीम की तरफ और यहां पर मैंने अल्रेडी एक ही में जाएट कर लिया है ताकि आप लूप का जाले टाइम करना है कि हमने यहां पर विंडोश के पैनल पे आना है और उसके बाद हम स्क्रोल डाउन करेंगे और यहां पर हमें चूज करना है ग्रेडियंट मेरा अल्रेडी सेलेक्टेड है जिस्ट आपने उस पर क्लिक करना है और यह आपका सेलेक्ट हो जाएगा और उसके बाद अब देख सकते हैं यह उसी lines हैं इन पे हमने क्लिक करना है और उसके बाद हमने यहां लेगिसी ग्रेडियंस वाला जो आप्शन है उसे सेलेक्ट कर लेना है मेरा अल्रडी सेलेक्टेड है अब इसके बाद हम यहां पे जब मतलब basically न हमारा यहां से शुरू होगा इसके बाद हमने scroll down करना है और यहां पे हमें end पे नजर आएगा legacy gradients इसे हम open कर लेंगे और इसके अंदर जो options है photographic toning यह जो effects हैं basically हम use करने वाले हैं अपनी आज की इस video में यहां से हमने इने use नहीं करना है इने use करने का जो सही method है वो यह है कि हमने यहां पे नीचे आना है यह जो circle आपको नजर आ रहा है इस पर click करना है उसके बाद gradient map और उसके बाद आप basically यहां पे already defaults on gradient apply हो चुक है जो कि हम बिल्कुल भी use नहीं करने वाले और हमने basically करना है यहां पे आपको क्लिक नहीं करना है आपको यहां arrow पे क्लिक करना है और उसके बाद मैं already यहां photographic toning के मतलब folder में हूँ मैं दुबारा से आपको एक दिफार करके रिखा रहता हूँ जब हम इसको open filter यहां से आइड कर लेते हैं मैं यह golden सा filter आइड करता हूँ अभी आप देख सकते हैं कि इसने एक किसम का वह black and white बाले जो effect होता है वह हमारी photo पे apply कर दिया आप इसको fix कैसे करना है इसको fix करने का बहुत simple सा method है जिस हमने यहां पे blending mode पे आना है आपको अगर कोई भी पसंद आता है और उसके बाद मैं इसकी opacity को low कर देता हूँ let's suppose हम इसे रखना है 50 पे उसके बाद अगर मैं filter को off करूँगा तो आप देख सकते हैं हमारी image कैसी थी और मैं से on करूँगा तो आप अबे remove हो जा यह हमारा effect remove हो कि अब इसके बाद हम इसे ये वाला effect देते हैं खेर मैंने gradient map तो add नहीं किया उसके बाद हम इस पर ये वाला effect कहां किया वह effect ये वाला effect लगाते हैं और उसके बाद दुबारा से soft light और इसकी opacity को थोड़ा सा old degrees down कर देते हैं 50 पे कर देते हैं इसे तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारी original image कैसी थी और आप कैसी है hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई और इसने आपकी help किया तो make sure यार चैनल को subscribe करो इंशाला इसी तरह का quality content में आप लोगते लिए लेके आतार होगा अब मैं मिलूगा आप से आने वाली एक नए interesting वीडियो में तब तक के लिए Allah आफेस